नमस्कार दोस्तों, CRESCENT EDUCATION CLASSES में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आयोग के महत्वपूर्ण संवाद के बारे में जानेंगे। uksssc और uksssc दोनों ने नोटिफिकेशन जारी किए हैं, पदों में वृद्धि की गई है और कुछ पदों को हटाया गया है। इसके अलावा उत्तराखंड में नई भर्ती भी निकली है, उसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों वैकेंसी के बारे में जान लेते हैं। उत्तराखंड राज्य भंडारण निगम में वैकेंसी निकली है और इनके द्वारा आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। कुल मिला के तेरह पद हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेखाकार, ऑडिटर, भंडार अधीक्षक, भंडार सहायक, कनिष्ठ सहायक, प्राविधिक सहायक और सहायक लेखाकार के कुल मिलाकर तेरह पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है छः एक दो हज़ार बाईस। आवेदन हो जाएंगे आठ जनवरी से शुरू और इकतीस जनवरी तक आपके पास समय रहेगा। इसके अलावा दोस्तों इनकी जो वेबसाइट है W W W dot U K S W C dot O R G से भी आप कई चीज़ें जान सकते हैं। इसके अलावा हम भी आपको बता रहे हैं, उत्तराखंड राज्य भंडारण निगम में विज्ञापन जारी किया है। देखिए, उत्तराखंड शासन सहकारिता गन्ना एवं चीनी अनुभाग के पत्र संख्या के निर्देश के क्रम में Uttar Pradesh ware housing corporation staff नियम उन्नीस सौ इकसठ में निहित प्रावधानों के अनुसार निगम में रिक्त विभिन्न संवर्ग के तेरह पदों पर नियमानुसार नियुक्ति हेतु पात्र अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। रिक्तियों की संख्या गड़बड़ भी सकती है, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए विज्ञापन प्रकाशन की तिथि मैंने आपको बता दी। देख लीजिए पदनाम है लेखाकार ऑडिटर, जिसमें कुल एक पद निकला है और इसमें जो शैक्षिक अर्हता है किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से वाणिज्य में स्नातक की उपाधि तथा कंप्यूटर में डोएक का सीसीसी प्रमाण पत्र आपको चाहिए। इसके अलावा भंडार अधीक्षक की निकली है, इसमें कुल मिला के एक पद निकला है और इसका लेवल चार है। और यहाँ पर देख लीजिए उपरोक्त तालिका में अंकित पद के लेवल वेतनमान ग्रेड वेतन में संशोधित किया जाना शासन स्तर से प्रस्तावित है, यानी कि जो इसका लेवल है वो चेंज हो सकता है आगे जाके, ठीक है, यानी कि बढ़ेगा, ठीक है। शैक्षिक अर्हता देख लीजिए, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए भंडार सहायक, इसके कुल मिला के सात पद निकले हैं और इसका भी यही कह रहे हैं लेवल तीन है हालांकि दिया हुआ, लेकिन जो भी तालिका में अंकित पद है ये इसके संशोधन किया जाना शासन स्तर से प्रस्तावित है, तो इसका ग्रेड पे बढ़ेगा डेफिनेटली, ठीक है। इसके बाद इसकी शैक्षिक अर्हता देख लीजिए, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन चाहिए, कंप्यूटर में डो एक चाहिए, ठीक है, और सीसीसी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, ठीक है। इसके अलावा कनिष्ठ सहायक का भी एक पद निकला है, जूनियर असिस्टेंट का लेवल इसका तीन है और किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष कोई परीक्षा कंप्यूटर पर हिंदी अंग्रेजी टंकण में आ, कम से कम तीस वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए, ठीक है। तो इंटर मांगा है, फिर आपका अंग्रेजी टंकण की और हिंदी टंकण की परीक्षा भी होगी, ठीक है। प्राविधिक सहायक की निकली है, वो भी एक ही पद निकला है और इसमें भी आपको बता रखा है इसमें भी इसका भी ग्रेड पे वेतन चेंज हो सकता है आगे जाके, शासन स्तर पर अभी प्रस्तावित होगा ठीक है, संशोधन की, किया जाएगा इसके वेतनमान और ग्रेड वेतन में, ठीक है। और इसकी जो शैक्षिक अर्हता है वो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एक विषय के रूप में कृषि या प्राणी विज्ञान या रसायन विज्ञान या जैव रसायन से स्नातक की उपाधि, सहायक लेखाकार इसका लेवल है पाँच और किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से वाणिज्य में स्नातक तथा कंप्यूटर में डोएक से सीसीसी प्रमाण पत्र, ठीक है। अब देख लीजिए जो इसका पाठ्यक्रम है वो क्या है। चयन के लिए ऑनलाइन परीक्षा की जाएगी, सौ अंकों की दो घंटे की परीक्षा होगी, ऑब्जेक्टिव टाइप की क्वेश्चन आएँगे इसमें मल्टीपल चॉइस के, और प्रश्न जो होंगे वो होंगे उत्तराखंड की संस्कृति, करंट अफेयर, जनरल नॉलेज, उत्तराखंड का भौगोलिक ऐतिहासिक जानकारी, थोड़ा गणित आएगी, अंग्रेजी, कंप्यूटर एजुकेशन, रीजनिंग इससे संबंधित होंगे, ठीक है। इसके बाद जो कनिष्ठ सहायक में निकलेंगे उनका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट के लिए उनको आमंत्रित करेंगे, हिंदी अंग्रेजी का उनका टंकण होगा, तीस वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी जाएगी, ठीक है। यहाँ पर एक साथ ये भी देख रखा है कि एक पद के विरुद्ध टाइपिंग में टॉप सेवन अभ्यर्थी बुलाए जाएँगे, ठीक है। यानी कि जो कनिष्ठ सहायक की परीक्षा होगी उसमें सात गुना अभ्यर्थियों का चयन होगा, ठीक है। या एक ही पद है तो भी सात ही होंगे कुल मिला के, ठीक। अब लिखित परीक्षा के लिए आपको 45 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है अगर आप बिलोंग करते हैं सामान्य ओबीसी से। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको 35 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग होगी जिसमें, जो कि इसमें होती आई है, ठीक है, और इसमें आपको कोई और दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी देख लीजिए इसमें आवेदन पत्र प्रेषण का जो तरीका है वो देख लेना कि आवेदन पत्र जो है वो निगम की वेबसाइट में दिए गए लिंक में ऑनलाइन जाकर आपको सावधानीपूर्वक ऑनलाइन ही जमा होंगे और उसकी हार्ड कॉपी का प्रिंट निकालकर उसके संग समस्त वांछित अभिलेख प्रमाण पत्रों की सेल्फ अटेस्टेड छायाप्रति एवं निर्धारित शुल्क को बैंक ड्राफ्ट मूल रूप से संलग्न करते हुए दिनांक इकतीस एक दो हज़ार बीस की साय पाँच बजे तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट द्वारा क्षेत्र प्रबंधक उत्तराखंड राज्य भंडारण निगम भंडारण भवन टीवीएस परिसर near Indira Chowk Kashipur road Rudrapur Udham Singh Nagar pin code यह है कि कार्यालय में प्राप्त होना आवश्यक है, ठीक है। और आवेदन पत्र के ऊपर के लिफाफे के ऊपर पदनाम जिस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं वो आप अंकित किया जाना आवश्यक है, ठीक है। साधारण डाक अथवा कोरियर या सीधे आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएँगे और निर्धारित तिथि के पश्चात प्राप्त होने वाले आवेदन पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा, ठीक है। अभ्यर्थी निर्धारित स्थान पर स्वप्रमाणित पत्र, स्वप्रमाणित नवीनतम पासपोर्ट साइज की फोटो जिसमें उसके स्पष्ट हस्ताक्षर व तिथि अंकित हो चस्पा करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों आप पढ़ लेना, हालाँकि मैंने इसको अपने टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दिया है इसकी पीडीएफ को, ठीक है। तो इसमें भी आप ध्यान ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा बाकी सब चीज़ें दोस्तों वही हैं जो कि ऑलरेडी U K triple S C के द्वारा मांगी जाती हैं। ठीक है, तो एक चीज़ ध्यान रखना कि इसमें परीक्षा शुल्क आपको पड़ेगा, ये फ्री का फॉर्म नहीं है। इसमें अगर आप अनारक्षित या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको सात सौ पचास रुपये शुल्क पड़ेगा। अगर आप एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस वर्ग से आते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का शुल्क इसमें पड़ेगा। ठीक है, इसके अलावा जो आपके एडमिट कार्ड है वो इनकी वेबसाइट में ही आएंगे, W W dot U K S W C dot O R G पर अपलोड किए जाएंगे, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसके बाद कुछ संवाद जो कि U K triple S C के द्वारा जारी किए गए उनके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं U K triple S C के द्वारा जो संवाद जारी किया गया है, सात जनवरी 2022 की इसकी डेट है। ये विज्ञप्ति शुद्धि पत्र है। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन द्वारा जो विज्ञापन संख्या थी दिनांक अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस द्वारा विभिन्न विभागों में अन्वेषक कम संगणक, सहायक सांख्यिकी अधिकारी, सहायक शोध अधिकारी आदि के पदों को विज्ञापित किया गया था। लेकिन आयोग की जो पाठ्यक्रम निर्धारण समिति है उसके द्वारा की गई संस्थिति सुझावों के क्रम में उक्त विज्ञापन के क्रमांक एक पर अंकित होम्योपैथिक चिकित्सा सेवा के अंतर्गत जो विज्ञापित है अन्वेषक कम संगणक, ठीक है, क्या एक पद और क्रमांक दो पर अंकित पर्यटन विकास परिषद के अंतर्गत सहायक शोध अधिकारी का जो रिक्त एक पद है उसको विज्ञापन से निरस्त किया जाता है। ठीक है, उक्त के अतिरिक्त विज्ञापन के शेष प्राविधान यथावत रहेंगे। तो भाई जो सहायक शोध अधिकारी का जो पद है और जो अन्वेषक कम संगणक का था होम्योपैथिक चिकित्सा सेवा के अंतर्गत, इसको हटा दिया गया है। मतलब कि जो कुल मिला के आपके 93 पद थे उसमें से दो पद इन्होंने कम कर दिए। ठीक है, आई थिंक 93 थे तो इसमें से दो पद इन्होंने हटा दिए। वैसे भी आपने देखा होगा कि जब पाठ्यक्रम अभी हाल में ही यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा जारी किया गया था इस परीक्षा का, तो उसमें अन्वेषक कम संगणक और सहायक शोध अधिकारी को छोड़कर था। ठीक है, और वैसे भी देखा जाए तो सहायक शोध अधिकारी और खासकर जिस विभाग में निकली है तो उसका पाठ्यक्रम अलग ही होना चाहिए। तो सीधी बात है कि वो जो पाठ्यक्रम निर्धारण समिति उन्होंने बोला होगा कि भैया इनका पाठ्यक्रम अलग होना चाहिए, तो उसको उस विज्ञापन से फिलहाल हटा दिया है, तो वो क्लब करके परीक्षा कराया जाना संभव नहीं हो पा रहा होगा, इसलिए इसको हटा दिया होगा। तो पहले भी मैं वैसे भी सोच ही रहा था कि इसमें एआरओ का पद कैसे इसमें ऐड हो गया। ठीक है, जो असिस्टेंट रिसर्च ऑफिसर होता है उसका जनरली अलग पाठ्यक्रम होता है। ठीक है, और फिर ये निकली भी होम्योपैथिक चिकित्सा के अंतर्गत है तो इसका अलग रहा होगा पाठ्यक्रम, तो इसलिए इसको निरस्त कर दिया होगा। ठीक है, इसके अलावा एक और शुद्धि पत्र देखिए नीचे है, दिनांक सात जनवरी 2022। यहाँ पर क्या है कि जो कनिष्ठ सहायक है उसके पदों को बढ़ाया गया। देखिए एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन द्वारा विज्ञापन संख्या दिनांक छः तीन दो हज़ार बीस द्वारा ग्रामीण निर्माण विभाग पद कोड के कनिष्ठ सहायक के 11 पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयनित विज्ञापन जारी किया गया, जिसमें रिक्त पदों के ऊर्ध्व क्षैतिज आरक्षण का विवरण निम्नानुसार है।
ठीक है। और मुख्य अभियंता ग्रामीण निर्माण विभाग उत्तराखंड देहरादून द्वारा प्रेषित संशोधित अधियाचन के क्रम में कनिष्ठ सहायक के विज्ञापित पदों की संख्या 11 के स्थान पर 25 की जाती है, जिनके ऊर्ध्व क्षैतिज आरक्षण की स्थिति निम्नानुसार है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब जो पद हैं, पदों में दोस्तों क्या हो चुकी है, वृद्धि हो चुकी है, ठीक है, यानी कि 11 के स्थान पर 25 हो गए, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ मामला कहाँ चल रहा है दोस्तों, एलटी में मामला चल रहा है। तो अगर एलटी में आप देख सकते हैं साफ-साफ कि अगर अधियाचन होता है, जैसे कि यहाँ पर हुआ है, देखिए क्या हुआ है, मुख्य अभियंता ग्रामीण निर्माण विभाग उत्तराखंड देहरादून द्वारा प्रेषित संशोधित अधियाचन के क्रम में कनिष्ठ सहायक के विज्ञापन पदों की संख्या 11 के स्थान पर 25 की जाती है। तो अभी कनिष्ठ सहायक का एग्जाम तो दोस्तों हो चुका है 31 अक्टूबर को। तो ऐसे ही अगर क्या हो सकता है कि एलटी का भी अगर अधियाचन भेज दे और संशोधित करके अगर चाहें तो इसमें पदवृद्धि हो सकती है, ठीक है। इसी तरह से पदवृद्धि हो चुकी है। हालाँकि यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखने वाली बात है कि जो कनिष्ठ सहायक है अभी उसका रिजल्ट आया नहीं है, तो पदों की संख्या घट बढ़ सकती है, ये तो साफ-साफ विज्ञप्ति में लिखा होता है। तो ऐसे ही अगर संशोधित अधियाचन भेज दिया जाए और उसमें 25% पदों को ऐड किया जाए तो उसके संग संशोधित आपका रिजल्ट भी निकाला जा सकता है, मतलब कि वेटिंग लिस्ट भी इसी तरीके से आ सकती है जैसा कि यहाँ पर हुआ है, ठीक है। आप इस लाइन को बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है कि मुख्य अभियंता ग्रामीण निर्माण विभाग उत्तराखंड देहरादून द्वारा प्रेषित संशोधित अधियाचन के क्रम में कनिष्ठ सहायक के विज्ञापित पदों की संख्या 11 के स्थान पर 25 की जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब कितना है कि भाई आपके 14 पद इन्होंने बढ़ा दिए, ठीक। तो ऐसे ही एलटी में भी अगर होना होगा अधियाचन के क्रम में, अगर वहाँ से अधियाचन आ जाता है और संशोधन हो जाता है तो उसमें हो सकता है कि थोड़ा 25% पद बढ़ जाए, ठीक है, पदों के कुल सापेक्ष, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसका रिजल्ट अभी नहीं आया है, उसका रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। तो वहाँ पर थोड़ा सा अलग प्रोसेस हो सकती है। यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, सीधा पदों की जो संख्या है वो घट बढ़ सकती है, जैसा कि विज्ञापन के शुरुआत में दिया होता है, ठीक है। इसके अलावा एक और uksssc का नोटिफिकेशन है, उसको भी देख लेते हैं। दोस्तों ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा 10 जनवरी 2022 को, और उत्तराखंड न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन परीक्षा 2021 एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तराखंड न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर परीक्षा 2021 के अंतर्गत रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु प्रकाशित विज्ञापन दिनांक 31 दिसंबर 2021 के बिंदु संख्या 6 आयु में आयु गणना की जो विनिश्चायक तिथि है वो 1 जुलाई 2021 अंकित की गई है। चूँकि उत्तराखंड न्यायिक सेवा नियमावली 2006 के बिंदु संख्या 7 नियम 9 के अनुसार सीधी भर्ती के लिए आयु गणना की जो विनिश्चायक तिथि है वो एक जनवरी होनी चाहिए। तो इन्होंने थोड़ा सा संशोधन कर दिया है कि जो डेट है आयु विनिश्चायक तिथि है वो एक जुलाई के स्थान पर एक जनवरी कर दी है। ठीक है, तो अतः प्रश्नगत विज्ञापन संख्या में वर्णित बिंदु संख्या छः में आयु का प्रावधान में निम्नांकित संशोधन किया जाता है कि बिंदु संख्या जो छः है आयु की गणना की विनिश्चायक तिथि एक जनवरी 2021 होगी। इस तिथि को अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु 22 वर्ष तथा अधिकतम आयु 36 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ पिचासी या इससे पूर्व तथा 1 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद नहीं होना चाहिए। बाकी जो शेष विज्ञापन की शर्तें हैं वो यथावत रहेगी। तो इसमें एज में थोड़ा सा चेंज कर दिया है। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज की वीडियो में। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा सारी चीज़ें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.